टेलिविजन इंडस्ट्री के फेमस कॉमेडियन कपिल शर्मा किसी भी पहचान के मोताज नहीं है वाकई में उनकी सक्सस किसी के लिए भी इंस्पिरेशन बन सकती है आपके लिए भी क्योंकि बता दे कि कपिल को यह चीज विरासत में नहीं मिली इस नाम और शोहरत के लिए उन्होंने अच्छा खासा संगर्श किया है यह संगर्श दस साल का रहा इस दौरान उन्होंने छोटी छोटी बातों को नजर अंदास किया और हर हाल में अपने काम पर विश्वास रखते हुए अपने कदम हमेशा आगे बढ़ाए उनकी कॉमेडी शो के सफर को हम सभी ने करीब से देखा है इनमें कपिल के सामने कई दिगश्ट है तो कई कुछ ज्यादा मशूर भी लेकिन कुछ बाते हैं जो उनको कुछ ना होने से आज एक हस्ती बना चुकी है वो अपना शू तो पेश कर ही रहे हैं बड़े फिल्मी स्टार्स के साथ इवेंट्स को भी होस्ट करते हैं और इसी से उनके ओधे का अंदाजाल लगाया सकता है जो अपनी मेहनत और टैलेंट के दम पर उन्होंने कमाया है ऐसे में कपिल ने सोशल मीडिया अकाउंट पर अपनी लखी चाम के बारे में बताया है आपको जानकर हैरानी होगी कि उनकी लखी चाम उनकी वाइफ गिन्नी चत्रत नहीं बलकि कोई और है जी हाँ कपिल शर्मा ने हाली में पोस्ट के जरीए खुलासा किया है अरचना पूरन सिंग को उनकी लखी चाम बताकर कपिल ने इंस्ट अकाउंट पर अरचना पूरन सिंग के साथ दो पिक्चर शेयर की है फोटोस में दोनों को फणी तरीके से पोस करते हुए देखा जा सकता है बिहाइंड द सीन की ये पिक्चर शेयर करते हुए कपिल शर्मा ने कैप्शन देते हुए लिखा मेरी लखी चाम अरचना पूरन सिंग के साथ हमेशा मज़ेदार शूटिंग होती है आपको तादे कि अपने नए लुक के लिए तारीफ बटो रहे कपिल ने संधे राथ हुए द बेटी फैशन शो में राम पॉक भी किया था और डिजाइनर शशी रंजन और अनुरंजन के लिए कपिल शो शो स्टॉपर भी बने थे उन्होंने ना सिफ राम पर जल्वा भी खेरे बल्कि मस्ती भी की हमेशा लोगों की नकल करने वाले कपिल राम पर मॉडल्स की नकल करके स्टाइलिश और फणी पोस देते हुए नजर भी आये थे बॉलिवुड से आइनस के रिपोर्ट